Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं हूं तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं वैलिडिटी ऑफ CTET को लेकर। दरअसल क्या है कि आप सभी लोगों को पता है कि KVS का जो है वो आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कल से मतलब पाँच दिसंबर से जो है आप ऑनलाइन फॉर्म जो है वो भरना स्टार्ट कर देंगे। आप सभी लोगों को पता है कि जो पीआरटी की वैकेंसी है और जो टीजीटी की वैकेंसी है उसमें जो है वो आपको आपके लिए CTET जो है कंपलसरी है। बिना CTET के लिए जो है आप इसमें एलिजिबल नहीं है। दरअसल यहाँ पर क्या है कि एक यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे लोगों का ये जो है वो कन्फ्यूजन है। दरअसल यहाँ पर क्या है कि मान लीजिए आपने कोर्स में जो है बी BEd किया हो या फिर जो है वो आपने DElEd किया हो और आप जो CTET का एग्जाम है वो 1st सेमेस्टर में ही जो है आपने CTET का एग्जाम क्वालिफाई कर लिए हैं, तो क्या आप इसके लिए KVS के लिए जो है आप एलिजिबल होंगे या फिर नहीं एलिजिबल होंगे, इसको लेकर जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है उसको जो है वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। मान लीजिए यहाँ पर 1st सेमेस्टर छोड़िए, आपने BEd या फिर DElEd में आपने एडमिशन लिया, फिर उसके बाद जो है आपने CTET का फॉर्म भरा, आपने एक भी सेमेस्टर का एग्जाम नहीं दिया और आप CTET का एग्जाम, CTET का फॉर्म भरे, उसके बाद जो है आपने CTET क्वालिफाई कर लिया, तो क्या आपका वो जो CTET का सर्टिफिकेट है KVS के लिए एलिजिबल होगा या फिर नहीं एलिजिबल होगा। और आपका, आप सभी लोगों को पता है कि NCTE ने नया नियम जो है वो जारी किया गया था। यहाँ पर साफ साफ आप देख सकते हैं शिक्षण प्रशिक्षण कोर्स में जो है प्रवेश में भी जो है वो टीटी जो है वो आपका आ रहेगा, मतलब एलिजिबल रहेगा। लेकिन यहाँ पर बात यह होता है कि NCTE का जो नया नियम है वो कब से लागू होगा, सबसे बड़ा कन्फ्यूजन यहाँ पर ये भी है। तो इन सभी चीज़ों को लेकर जो है वो हम यहाँ पर देखने वाले हैं। यहाँ पर देखिए क्या है कि एक, एक का जो है वो यहाँ पर कैंडिडेट का कमेंट भी था, इनका यहाँ पर क्या है कि वही मानना है कि इन्होंने जो है वो लास्ट ईयर में CTET पास कर लिया है, लेकिन उस समय तक जो है इनका BEd का सिर्फ 1st सेमेस्टर का है जो है वो रिजल्ट आया था। अब यहाँ पर क्या है कि अब जब फॉर्म फिलअप किए, फॉर्म फिलअप किए गए थे तो क्या मेरा CTET का मान्य होगा, मतलब यहाँ पर क्या है कि इन्होंने जो है लास्ट ईयर में ही CTET क्वालिफाई कर लिए थे और उस टाइम पे जो है ये BEd सिर्फ 1st सेमेस्टर का ही जो है इनका मतलब रिजल्ट आया था। तो अब जो इनका KVS का फॉर्म आया है तो क्या उसके लिए जो है इनका CTET का सर्टिफिकेट एलिजिबल होगा या फिर नहीं एलिजिबल होगा। तो देखिए यहाँ पर एक शब्द में बोले तो यस, बिल्कुल इनका एलिजिबल होगा, लेकिन कैसे एलिजिबल होगा उसको लेकर जो है वो हम यहाँ पर जो है वो देखने वाले हैं। और यहाँ पर बता दें कि जिसके बारे में हम बात करते हैं, बात कर रहे हैं, इसको लेकर जो है NCTE ने ऑफिशियल जो है नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया है कि आप जो है इसको, इसके लेकर जो है वो बिल्कुल एलिजिबल हैं। और जो आपकी KVS की वैकेंसी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है और NCTE का जो कोई भी नियम हो या फिर रूल हो उसमें कुछ भी परिवर्तन होता है उसको जो है जो आपकी KVS हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी भी वैकेंसी होती है उसको तुरंत जो है उन लोग मान लेते हैं। स्टेट जो है थोड़ा सा डिले वगैरह करते हैं, उस पर लड़ भी जाते हैं, लेकिन जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी होती है उसमें जो है कोई दिक्कत नहीं होता है। यहाँ पर आप कुछ दिन का न्यूज़पेपर यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से आपका मान्य होगा और मतलब ये मामला जो है किस तरीके से आया। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर साफ साफ बताया गया कि शिक्षण प्रशिक्षण कोर्स में जो है प्रवेश भी जो है टीटी के लिए और होगा। मतलब आप यहाँ पर शिक्षण प्रशिक्षण का मतलब यह है कि मान लीजिए आप BEd में या फिर जो है वो आपने DElEd में या फिर किसी और से भी नाम से जाना जाता हो बीएसटीसी वगैरह, तो उसमें आप सिर्फ एडमिशन ले लेते हैं, आप किसी भी सेमेस्टर का एग्जाम या फिर किसी भी ईयर का एग्जाम आप नहीं दे पाते हैं। और उसी टाइम पे आपका टीटी मतलब राज्य का शिक्षक पात्रता परीक्षा या फिर CTET का फॉर्म आ जाता है तो आप उसके लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। अब यहाँ पर क्या है कि मामला किस तरीके से हुआ और एनसीटी को क्यों अपना नया नोटिफिकेशन जो है वो जारी करना पड़ा, इसको लेकर जो है आप यहाँ पर देखिए। दरअसल यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर बताया गया कि किसी भी शिक्षक प्रशिक्षण कोर्स में टीटीसी में जो है वो प्रवेश लेने के बाद ही छात्र छात्राएँ शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी में जो है शामिल होने के लिए अर्ह है, मतलब वो एलिजिबल है, उनको कोई दिक्कत नहीं है। पहले क्या होता था कि पहले आप सभी लोग को पता है, पता है कि मान लीजिए आपका BEd है, आपका ईयर वाला सेमेस्टर वाला BEd है और आपका जो DElEd है वो भी आपका सेमेस्टर वाला है। तो दरअसल क्या है कि मान लीजिए आप दो सेमेस्टर एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं और आप तीसरे में सेमेस्टर में जो है वो चले जाते हैं, मतलब आप जो आपका डिप्लोमा कोर्स हो या फिर BEd कोर्स हो, आप लास्ट ईयर में जाते थे तभी आपका शिक्षक पात्रता परीक्षा और जो CTET होता था उसको उसमें जो है आप एलिजिबल होते थे। लेकिन इस बाध्यता को जो है एनसीटी ने हटा दिया, अब ऐसा जो है वो आपका नहीं है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आप मामला देख सकते हैं और कब से आपका एलिजिबल होगा यहाँ से जो है आप स्पष्ट जो है समझ सकते हैं। दरअसल यहाँ पर क्या है कि जो एनसीटी ने नया नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें बोला गया है कि आप एलिजिबल हो पाएंगे, तो उसमें जो है कहीं पर डेट जो है वो मेंशन नहीं किया गया है कि 2019 से एलिजिबल होगा, 2020 से, 2022 से, या फिर इस बार के CTET से, या फिर जब से CTET का एग्जाम हो रहा है तभी से। तो इसलिए जो है वो आपको एनसीटी के नोटिफिकेशन में जो है सिर्फ और सिर्फ देखने को मिलेगा कि आप एलिजिबल हैं, लेकिन डेट जो है वहाँ पर कहीं पर मेंशन नहीं किया गया है कि आप कब से जो है वो एलिजिबल हैं। लेकिन यहाँ पर जो है आप खुद जो है वो समझ सकते हैं कि कब से जो है वो आप एलिजिबल हो पाएंगे। यहाँ पर क्या है कि एनसीटी ने जो है सुप्रीम कोर्ट द्वारा जुलाई 2019 में दिए गए आदेश का हवाला देते हुए नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मतलब यहाँ पर साफ साफ है कि CTET CTET जुलाई 2019 का आप CTET जुलाई 2019 के बाद आप जो है CTET क्वालिफाई हैं, आपका इस तरीके से मैटर है तो आप एलिजिबल हैं। क्योंकि यहाँ पर क्या है कि मामला एक सुप्रीम कोर्ट में चला गया था, फिर उसके बाद जो है एनसीटी ने एनसीटी ने क्या किया कि इसी को हवाला देते हुए जो दो, दो जुलाई 2019 में केस था उसी को हवाला देते हुए ये जो कैंडिडेट केस किए थे तो उनके सर्टिफिकेट को एलिजिबल करते हुए नया नोटिफिकेशन जो है एनसीटी ने जारी किया कि आप शिक्षण प्रशिक्षण कोर्स में एडमिशन लेते हैं तभी से जो है आप टीईटी के लिए जो है अर्ह हैं। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो है आप डेट भी जो है वो देख सकते हैं जुलाई 2019, तो इसको जो है वो ध्यान रखिएगा। और फिर यहाँ पर जो है वो आप यहाँ पर इनका मतलब किस तरीके से केस वगैरह हुआ था तो यहाँ पर जो है इनका भी देख सकते हैं। यहाँ पर आप थोड़ा सा इनका केस भी देख सकते हैं। यहाँ पर दरअसल क्या है कि वाले परिणाम आने आने वाले छात्रों को टीईटी में शामिल होने के लिए अर्ह माना जाता था। अनेक छात्र जो है बीटीसी में प्रवेश लेने के बाद जो है टीईटी में शामिल हुए और पास हो गए। उसके बाद जो है नौकरी लगने पर इन्होंने जो है सुप्रीम कोर्ट में जो एनसीटी की वैलिडिटी है, किस तरीके से उन लोग वैलिडिटी करते हैं, उसको जो है इन लोग चुनौती दे दिए। फिर उसके बाद जो है ये मतलब आपका नया जो है वो एनसीटी को नियम जो है वो जारी करना पड़ा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो वहाँ पर पसुइंग शब्द की जो है विस्तृत व्याख्या की गई, स्पष्ट रूप से व्याख्या की गई। इसी के बाद जो है एनसीटी ने उक्त नोटिफिकेशन जारी किया। इसके बाद जो है टीटीसी मतलब BEd या फिर जो आपका शिक्षण प्रशिक्षण कोर्स है उसमें प्रवेश लेने के बाद ही जो है छात्र छात्राएं जो है वो टीईटी के लिए जो है वो दे सकते हैं, बिल्कुल एलिजिबल होंगे। लेकिन यहाँ पर क्या है कि थोड़ा सा एक कन्फ्यूजन एक और हो गया है। दरअसल यहाँ पर क्या है कि CTET दिसंबर 2022 का जो आप सभी लोगों को पता है कि फॉर्म वगैरह भरा गया है, तो इसमें क्या है कि इसमें जो है वो आपको CTET के नोटिफिकेशन में जो है कहीं पर इस बात को मेंशन नहीं किया गया है। उसमें साफ साफ बोला गया है कि आप लास्ट ईयर में है तभी जो है वो आप इसके CTET दिसंबर 2022 के लिए एलिजिबल हैं। लेकिन मैं बता दूं कि आपने यदि CTET का फॉर्म भर दिया है अपेयरिंग के लिए, अपेयरिंग करके, तो भी जो है आप एलिजिबल होंगे, आप में कोई दिक्कत जो है वो नहीं है। भले ही जो है वो आपका CTET के तरफ से जो है नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया, लेकिन आप जो है बिल्कुल एलिजिबल होंगे, क्योंकि NCTE ने जो है साफ साफ जो है कुछ दिन पर, कुछ दिन नहीं कुछ महीने हो गया होगा उस टाइम पे जो है नोटिस जारी कर दिया कि आप बिल्कुल जो है वो एलिजिबल हैं। तो I hope इस बात को जो है आप समझ गए होंगे और यहाँ पर जो है आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर जो है हमने बता भी दिया कि आप कब से जो है वो एलिजिबल हैं, मतलब जुलाई 2019 के बाद जो है वो आपका CTET है, जुलाई 2019 वाला भी CTET है तो भी जो है आप इसमें एलिजिबल होंगे, क्योंकि NCTE ने जो नया नियम जारी किया कि आप जो है इसके लिए एलिजिबल होंगे, तो ये CTET जु, जुलाई 2019 का हवाला देते हुए जो है जो आपका NCTE है ये जो है वो नया नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया। और यही अपडेट था, बाकी जो कोई भी होता है तो हम शेयर कर देते हैं। और यहाँ पर बता दें कि प्लीज़ आप जो है इग्नोर बिल्कुल ना करें, कमेंट में जो है एक मैसेज जो है पिन होगा उसको जो है बिल्कुल रीड जो है वो कर सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छा लगे तो right to education Sonbhadra channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप CTET वगैरह या फिर DSSSB, KVS वगैरह, बिहार शिक्षक बहाली वगैरह से जुड़े हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब सब्सक्राइब जो है वो कर लीजिएगा। बाकी जो कोई भी अपडेट इन्फॉर्मेशन वगैरह होता है हम जो है वो शेयर कर देते हैं। इसको लेकर जो है बहुत सारा कन्फ्यूजन था, तो अब आपका जो है कन्फ्यूजन एक तरीके से क्लियर हो गया। NCTE का नोटिफिकेशन जो है वो हम यहाँ पर मेंशन नहीं किए हैं, बाकी आप डाउनलोड करके NCTE का जो नोटिफिकेशन है उसको जो है आप देख सकते हैं। बाकी NCTE ने जो है अपना नोटिफिकेशन नया जो जिसके बारे में हम बात करें उसको जो है वो जारी कर दिया है। तो यही है, और बाकी मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.